हेलो स्टूडेंट्स, मैं nisha singh एक बार फिर से आप लोगों के सामने नर्सिंग सिलेबस से रिलेटेड एक न्यू टॉपिक लेके आई हूँ और आज के हमारे टॉपिक का नाम है PSYCHOANALYTICAL THEORY. ये नर्सिंग सिलेबस में ये थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है और जब भी हम साइकोलॉजी के बारे में नर्सिंग में स्टडी करते हैं तो हमें साइको एनालिटिक थ्योरी के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। साइको एनालिटिक जो थ्योरी थी वो Sigmund Freud के द्वारा दी गई थी, जिनका जन्म 1856 और इनकी डेथ 1939 में हुई थी। और Sigmund Freud को ही founder of psychoanalytic theory भी कहा जाता है। तो साइको एनालिटिक थ्योरी के जो फाउंडर हैं वो कौन है? Sigmund Freud हैं। ये कई बार हमारे कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम होते हैं नर्सिंग में उसमें भी ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Sigmund Freud जो थे उनको 1961 में 1961 में उनको फादर ऑफ मॉडर्न साइकेट्रिक कहा गया था। तो फादर ऑफ मॉडर्न साइकेट्रिक कौन है? Sigmund Freud है। और फाउंडर ऑफ psychoanalytic theory के फाउंडर कौन है? वो भी Sigmund Freud हैं। Sigmund Freud का जो कहना था साइको एनालिटिक थ्योरी में, उन्होंने ये पाया था और वो ये चीज़ उन्होंने इस थ्योरी के द्वारा प्रूफ करनी चाहिए थी कि जो फाइव ईयर ऑफ चाइल्ड की जो लाइफ होती है, जो पाँच साल का जो बच्चा होता है उसकी जो लाइफ जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि वो अपना बेसिक जो करेक्टर जो होता है, कोई भी जो इंडिविजुअल होता है अपना जो बेसिक जो करेक्टर होता है वो फाइव ईयर में ही अपना डेवलप कर लेता है। तो साइको एनालिटिक थ्योरी के थ्रू उन्होंने ये समझाया था कि फाइव ईयर की जो लाइफ होती है, पाँच साल का जो छोटा बच्चा होता है उसका जो करेक्टर जो फॉर्म होना होता है वो पाँच साल में ही हो जाता है किसी भी इंडिविजुअल का, क्योंकि वो अपने पाँच साल की एज में ही ये सब कुछ समझ जाता है कि उसको कौन सी लैंग्वेज बोलनी है या किस तरह की वो सोसाइटी से बिलोंग करता है। ओके, तो साइको एनालिटिक थ्योरी के कुछ पार्ट हैं जो Sigmund Freud ने बताए थे, जिनको हम वन बाय वन करके इस वीडियो में देखेंगे। जो फर्स्ट जो हमारा पार्ट है वो है स्ट्रक्चर ऑफ द पर्सनैलिटी, फिर हम देखेंगे TOPOGRAPHY OF THE MIND, और फिर देखेंगे डायनेमिक्स ऑफ द पर्सनैलिटी, और फोर्थ है हमारा stages of the personality development और PSYCHOSEXUAL DEVELOPMENT. ओके, अब हम सबसे पहले देखेंगे structure of the personality. Structure of the personality में फ्रूड ने क्या समझाने की कोशिश की थी। जो Sigmund जो Freud थे उन्होंने स्ट्रक्चर ऑफ द पर्सनैलिटी को तीन कंपोनेंट्स में डिवाइड किया था, id, ego and super ego. Id, ego and super ego के थ्रू उन्होंने स्ट्रक्चर ऑफ द पर्सनैलिटी को समझाया था। इड क्या होता है? इड जो होता है प्लेजर प्रिंसिपल पे डिपेंड करता है, और ईगो जो रियलिटी प्रिंसिपल पे डिपेंड करता है, सुपर ईगो परफेक्शन प्रिंसिपल पे डिपेंड करता है। तो इड जो सबसे पहले हम इड देखेंगे, जो इड जो है प्लेजर प्रिंसिपल पे जो डिपेंड करता है वो किस तरह से डिपेंड करता है। जैसे कि ये एट बर्थ पाया जाता है, जब एक छोटा बच्चा होता है उसको भूख लगती है, ठीक है, तो उसकी जब मोम उसको मिल्क दे देती है, दूध दे देती है, उसके बाद उसकी जो विश है वो कंप्लीट होगी, फिर उसके बाद चुप हो जाता है। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए प्लेजर प्रिंसिपल के लिए हमने मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कि mom and dad are gone let's party, के मम्मी और पापा जो हैं, मोम और डैड हैं, जो दोनों क्या हैं, घर से चले गए हैं और हम क्या करते हैं, पार्टी करते हैं, ठीक है। तो उसने क्या करा, अपने प्लेजर प्लेजर वाला प्रिंसिपल इसमें डिपेंड है, तो ये इड है जो भी हमारे प्लेजर प्रिंसिपल से डिपेंड करता है। ईगो में क्या है, ईगो जो है रियलिटी प्रिंसिपल पे डिपेंड करती है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि मॉम एंड डैड जो हैं, हम मॉम और डैड ने हमसे ये कहा है कि जब भी हम कभी बाहर जाते हैं तो किसी भी फ्रेंड को घर पे बुलाना क्या है, टू रिस्की है। तो जो उसके पेरेंट्स ने उसको समझाया, जो चीज़ उसको समझाई, उस चीज़ को उसने क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। तो ये रियलिटी प्रिंसिपल पर डिपेंड करता है ईगो। सुपर ईगो क्या होता है, सुपर ईगो में परफेक्शन प्रिंसिपल होता है, इसमें मॉरल बातें होती हैं, मॉरल चीज़ें छिपी होती हैं, नैतिक चीज़ें छुपी होती हैं। जैसे नेवर डिसोबे योर पेरेंट्स। इसमें ईगो में क्या था कि वो ये कह रहा है कि उसके जो मॉम एंड डैड ने उसको ये बताया है कि जब भी वो बाहर जाते हैं तो किसी को भी घर पे बुलाना ठीक नहीं है। लेकिन सुपर ईगो में वो क्या कह रहा है, एक मॉरल चीज़ छिपी है कि कभी भी हमें अपने पेरेंट्स ने जो भी हमें आज्ञा दी है उसको हमें क्या नहीं करना है, डिसओबे नहीं करना है। तो id, ego and super ego के थ्रू फ्रूड ने स्ट्रक्चर ऑफ द पर्सनैलिटी को समझाया था। ओके, अब हम देखेंगे topography of the mind. Topography of the mind को Sigmund Freud ने तीन पार्ट में डिवाइड किया था। फर्स्ट है कॉन्शियस, सेकंड है प्री कॉन्शियस या इसको सेमी कॉन्शियस भी बोल सकते हैं, और थर्ड है अनकॉन्शियस। सबसे पहले हम कॉन्शियस देखेंगे। कॉन्शियस, जो कॉन्शियस बातें होती हैं, जो कि इस समय हम फुली कॉन्शियस हैं, एक दूसरे से जो बातें कर रहे हैं या कुछ काम कर रहे हैं, जो कॉन्शियसली हम जो काम करते हैं कॉन्शियस पार्ट होता है माइंड का। प्री कॉन्शियस या सेमी कॉन्शियस जो है कॉन्शियस और अनकॉन्शियस के बीच का पार्ट होता है। जो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें याद नहीं होती हैं, या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो जिनको हम इग्नोर करना चाहते हैं और उनको हम ध्यान नहीं रखते हैं, तो ये प्री कॉन्शियस होता है। अनकॉन्शियस क्या होता है, बिल्कुल जो चीज़ें हमें याद ही नहीं है। ओके, तो कॉन्शियस और अनकॉन्शियस के बीच में प्री कॉन्शियस या सबकॉन्शियस वाला पार्ट होता है, तो ये TOPOGRAPHY OF THE MIND कहलाता है। ओके, थर्ड पार्ट देखेंगे, फ्रूट के द्वारा जो साइकोएनालिटिक THEORY जो दी गई थी उसका थर्ड पार्ट है DYNAMICS OF THE PERSONALITY. तो DYNAMICS OF THE PERSONALITY का मतलब ये होता है कि फ्रूट ने, फ्रूट का कहना ये था कि जो पर्सनैलिटी है, जो हम लोगों की जो पर्सनैलिटी है वो टाइम के अनुसार चेंज होती रहती है। पहले कुछ और पर्सनैलिटी होती है, जैसे जैसे उम्र इंसान की बढ़ती जाती है, एज बढ़ती जाती है, तो वो अपनी पर्सनैलिटी में क्या है, चेंजेस लाता रहता है। तो जो पर्सनैलिटी है वो डायनेमिक होती है। फ्रूट ने माना था कि जो ह्यूमंस जो ऑर्गेनिज्म है उसको दो तरह की एनर्जी चाहिए होती है, एक तो साइकोलॉजिकल एनर्जी और साथ साथ एक तो फिजियोलॉजिकल एनर्जी चाहिए होती है और एक साइकिक एनर्जी चाहिए होती है। फिजियोलॉजिकल जो एनर्जी होता है उसको वो यूज़ करते हैं ह्यूमंस, जो हम लोग जो यूज़ करते हैं, जो हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं जैसे रनिंग है, वॉकिंग है, लिफ्टिंग है, इन सारी एक्टिविटीज़ को, जितनी भी हमारी फिज़िकल जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें फिज़िकल एनर्जी को यूज़ किया जाता है और साइकिक एनर्जी को यूज़ किया जाता है साइकोलॉजिकल एक्टिविटीज़ में, लाइक थिंकिंग है, फीलिंग है, प्लानिंग है। तो फ्रूट का ये मानना था कि ये दो टाइप की जो एनर्जी है ये सब इड वाली कंडीशन में पाया जाता है। जो हमने id ego and super ego देखा था उसमें इड वाली कंडीशन में पाया जाता है और साथ साथ में इस वाली कंडीशन को उन्होंने फ्रूट ने कॉन्सेप्ट, जो इंस्टिंक्ट का जो कॉन्सेप्ट था उसको एक्सप्लेन किया था, साथ साथ में एंग्जाइटी और मेंटल मैकेनिज्म के बारे में इन्होंने बताया था। तो ये DYNAMICS OF THE PERSONALITY होता है। ओके, फोर्थ स्टेज जो है साइकोएनालिटिक की stage of the personality development, या इसको PSYCHOSEXUAL DEVELOPMENT भी बोलते हैं। फ्रूड ने अपनी थ्योरी में जो बताया था, उन्होंने ये बताया था कि PSYCHOSEXUAL DEVELOPMENT भी पर्सनैलिटी का ही एक पार्ट है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का एक पार्ट है। और जो इन्होंने PSYCHOSEXUAL DEVELOPMENT के बारे में अपनी थ्योरी में बताया था, इसको पहले लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया था। सबका कहना ये था कि पता नहीं ये किस तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन बाद में इनकी PSYCHOANALYTICAL THEORY को 1961 में एक्सेप्ट किया गया था और तभी इनको फादर ऑफ मॉडर्न साइकेट्रिक भी 1961 में कहा गया था, क्योंकि बाद में इनकी थ्योरी पर सबने विश्वास किया था कि हाँ, PSYCHOSEXUAL DEVELOPMENT पर्सनैलिटी का ही पार्ट है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का ही पार्ट है। इन्होंने ग्रेटिफिकेशन वर्ड का इसमें यूज़ किया था। ग्रेटिफिकेशन मतलब सेटिस्फेक्शन, कि जो इंसान जो होता है वो सेक्सुअली जब सेटिस्फाइड होता है तभी उसका डेवलपमेंट किस तरह से होता है। तो वो एट बर्थ से इन्होंने बताना स्टार्ट किया था। एक टेबल के थ्रू हम इसको समझने की कोशिश करेंगे।
फर्स्ट जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है बर्थ से 18 मंथ तक ये स्टेज ओरल कहलाती है। इस स्टेज में जो छोटा जो बच्चा होता है उसको ग्रेटिफिकेशन जो मिलता है थ्रू माउथ मिलता है। जैसे वो मदर फीड करता है तो मदर फीड के थ्रू वो अपने आप को सेटिस्फाइड करता है। सकिंग वाली जो एक्टिविटीज़ जो होती है, जो मदर का जो फीड जो सक करता है तो ओरल ग्रेटिफिकेशन कहलाता है। तो ग्रेटिफिकेशन किसके थ्रू हो रहा है? माउथ के थ्रू हो रहा है। तो ये स्टेज ओरल स्टेज कहलाती है। फिर आता है 18 मंथ से 3 इयर्स तक, ये ANAL STAGE कहलाती है। इसमें जो ग्रेटिफिकेशन का जो वर्ड था, जो सेटिस्फेक्शन का जो वर्ड था, इस तरह से यूज़ किया गया था क्योंकि इस वाली स्टेज में जो छोटा जो बच्चा होता है वो स्पेशली टॉयलेट ट्रेनिंग के बारे में उसको सिखाया जाता है और एक क्विक लर्निंग होती है। उसको स्पिंक्टर क्लोज करने, स्पिंक्टर कैसे कंट्रोल करने हैं, टॉयलेट ट्रेनिंग कैसे करनी है, तो ग्रेटिफिकेशन थ्रू एनल यहाँ से होता है, तो ये ANAL STAGE कहलाता है। फिर आता है PHALLIC STAGE, ये थ्री से सिक्स ईयर तक का स्टेज होता है। जब तीन से छः साल का जो बच्चा होता है उसको PHALLIC STAGE बोला जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें जो बच्चा है वो अपने पेरेंट्स को समझ समझने लग जाता है और स्पेशली जो जैसे कोई बॉय है तो वो बॉय अपनी मदर को ज़्यादा प्यार करता है और उसको ऐसा लगता है कि मेरी जो मदर है उसके पास कोई ना आए। इवन के उसके फादर भी अगर उसकी मदर के पास आते हैं तो उसको अच्छा नहीं लगता, उस चीज़ से उसको प्रॉब्लम होती है और ये PHALLIC STAGE कहलाती है क्योंकि वो क्या कर रहा है, अपने जेनाइटल जो ऑर्गन है उनको पहचानने लग जाता है और समझने लग जाता है। ठीक है, उसके बाद आता है लेटेंसी फेज़ जो सिक्स से ट्वेल्व ईयर्स में होता है। इसमें जो बच्चे जो होते हैं वो सेम जेंडर जो होते हैं, यानी जैसे बॉय है तो वो बॉय से फ्रेंडशिप करते हैं, गर्ल है तो गर्ल से फ्रेंडशिप करते हैं, तो अपना एक रिलेशनशिप बनाते हैं, सेम जेंडर में अपना रिलेशनशिप बनाते हैं। कुछ नई नई चीज़ें उन्हें सीखने का मन करता है, कुछ अच्छा करने का मन करता है, तो ये लेटेंसी फेज़ कहलाता है। उसके बाद आता है जेनाइटल फेज़, ये थर्टीन से ट्वेंटी ईयर्स या थ्रू लाइफ एट बर्थ तक होता है। इसमें क्या होता है कि जो इंडिविजुअल जो होते हैं वो डिफरेंट जो अपोजिट जो जेंडर जो होते हैं उनसे रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करते हैं, वो लाइफ में सेटल होने की कोशिश करते हैं, मैरिज करना चाहते हैं और अपनी लाइफ को आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो ये सारे जो स्टेजेस थे उनके थ्रू Sigmund Freud ने PSYCHOANALYTICAL THEORY को बहुत ही अच्छे तरह से समझाया था और ये वर्ल्ड एक्सेप्टेड थ्योरी मानी जाती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for watching. Okay.